नमस्कार मैं अश्वन इवान खड़े स्वागते अब सभी काक्रिशी नियूज में आई ये लोग करते हैं आज की टॉप हेड्लाइन्स टीवर नैनो यूर्या के बाद अब जल्द किसानों को मिलेगा नैनो जीपी सरकार ने दीन मन्सूर है MTT कंप्री ने डीलर्स मीट में 30 से जादा प्रोड़क्स किये लाउंच केंद्री मंत्री ने किसानों को से मोटा राज उगानी का किया आग है पिम किसान के बाद एक और शांदर गिफ्ट सरकार ने किसानों की खाते में टाले करूड रोपए हिंदुस्तान उर्वरक के गौरखपूर प्लांट को मिला सेलशेष्ट प्रसका मोगा का किसान इस टॉपरी की खेती से कमा रहा लाखो रुपए स्पिकर कुल्तार सिंग सांधुहा ने बढ़ाया होसला दिल्ली आइंसेयार की पहली हाथ वाली आटाचक की शांदा है इसकी खासियर फ्लिपकार्ट इंडिया ने शुरू किया समब्ध कुश्यकार क्रप किसानों को मिलेगा बड़ा पायदा दिल्ली में खुश्णमा मौसम और प्राजिस्था में बारिश होली से पहले आइंप जी ने की भविश्यवाएं आई विस्तार से खबरों क्यों रूप करते हैं केंद्री रसाइन और उर्वरक मंतरी मनसुख मांजविया ने कहा कि किसानों कुलाब पाहँषाने और देश को आट मिलेगा बनाने के लिए सरकार ने नेनो तरल डीएपी और वरक बाजार में उताने की मनसुख देदी है मांजवा ने एक ट्रीट में कहा कि नेनो जूर्या के बाद सरकार ने अब नेनो डीएपी को भी मनसूख कर दिया है उन्होंने इसे उर्वरक के छेत में आत्मिर भरता हासिल करने के दिशा में कर्दम उठाया है और साथ ही इसे किसानों को बड़ा पाद होगा नेनो तरल डीएपी को साल 2020 में पहली बार लाने वाले उर्वरक सहकारे संग इफको ने कहा था और इसके उठसा चुनत परिणामों को देखते हुए इसे उर्वरक नियंतर्ण आदेश में अधी सूफचित किया गया है साथ ही आपको बता दे कि आवस्ती में यह भी कहा कि इसको नेनो डीएपी का विन इर्मान करेगा जो कि भारती क्रिशी और अर्थवस्ता में बदलाव लाने वाला होगा चार मार्च को दिले के दौर करसित होटेल विवानटा बाइताश में MTT कंपनी द्वारा एक डिलर मीट का आयोचन किया गया जो हां 30 से जादा डिलर्स मौचुद रहे यही नहीं बलकि कंपनी द्वारा इस मीट में सबी डिलर्स की मौचुद की में 30 से जादा प्रोड़क्ट को भी लाउंच किया गया यह प्रोड़क्ट सभी कैटिग्रीज के लोगों के लिए तयार किये गए हैं आपको बता दें कि किसाब जुनको एक एकर्ड की जमीन में काम करना हो या फिर किसानों को किसी भी तरह की बागवनी करनी हो सबी तरह के लोगों के लिए इस डिलर्स में एक हस प्रोड़क्ट लाउंच किये गए जो कि बैक्ट्री से चलते हैं यही नहीं अगर इनके सर्विस की बात की जाए तो सिर्फ 8 घंटों के अंदर कमपनी आपको प्रोड़क्ट से जुड़ी सबी समस्यां को हल करने का दावा करती है इतना ही नहीं डीलर मीट में आवार्ड सेर्मैनी भी ऑर्गनाइस की गई जहां 6 काटिगरी में डीलर्स को अवार्ड दे कर संभाने दिया आपको बता दें कि यहां क्रिश्टी जागरम की टीम भी मुझ जुड़ी आपको बता दें कि रागी और जुवार जैसे मोटे अनाज कमपानी में वाय जाते हैं लेकिन इमें अधिक पोशक तक्तूर प्राप्त होते हैं हाला कि इन चमतकारी अनाजों को यह सोच कर लोग नहीं खरीते हैं कि यह गरीब आद्मी का भोजन है आपको बता दें कि राश्टी राज़ानी के पूसा परिसर में यहां वार्षित प्रिश्य विज्ञावियले के उठखाटा अभाशन में तो मैंने कहा कि मोटा अनाज छोटे और सिमान किसान द्वारा उगाया जाता है ना कि बड़े किसान द्वारा नोंने कहा कि कोपोश्यों के समस्यां और जल्वाई परिवर्थन के चुनोतियों की भीच भारत ने अगिन भूमे का निभाई है और वर्थवान वर्ष को दुनिया भर में मोटा अनाज के अर्दाश्टी वर्ष के रूप में मनाया जा रहा है आन्जर प्रदेश के किसानों के लिए खुश खबरी है दरसल मुखी मंत्री वाईएस जगन मोहन प्रेटी ने वाईएस आर राइटुप भरोसा पीम किसान योजना के लिए एक लाग नबे दश्मलब साच्छे करोर रुपे की राश्यों जारी की है उन्होंने कहा कि सरकार योजनां से 50 लाग से अधिग किसान लाभर्मित हो रहे हैं दरसल उन्होंने यह भी कहा कि पछले साल पाकारतिक आब्दा की वज़़ा से किसानों काफी नुक्सान उठाना पड़ा था बारिश के वज़ा से खेत में खड़ी फसल वरबाद हो गई थी ऐसे में किसानों को आर्थिक रूप सिंबद करने के लिए सबसीडी योशना के तहट 36.99 करोड रुपे किराफश इजवारी की गई है इससे 91,237 किसानों को फायता होगा हिंदुस्तान, उर्वरक और रसाइन लिमिटिट गोरपूल प्लांट को वर्ष की सलफ्टेज्ट वित्रण रणनीती श्रेनी में पहला प्रवसकार दिया गया है यह प्रवसकार उसे Future of Logistics and Supply Chain Summit and Awards समहरों के साथे संस्रन के लिए मिला है आपको बताते हैं कि दिली में आईजित इस समहरों में गोरपूल प्लांट को Best Distribution Strategies of the Year Award से सब माने क्या गया है यह प्रवसकार उसकर परणाव हासिर करने वाली वित्रण रणनीती को विसुद करने और क्रैमित करने में हुर्ल की उसक्रशता को मानेता देता है विपरवसकार उन कंप्ली को मानेता देता है जिनों हुने उद्योग में महतोपूर्म योगता दिया है साथ ही उद्करशरता की नई मानक इस्थापित के हैं आपको बताएगे कि प्रतियों गिता कर मुलेकान विजशग्यों के एक स्वतंत्र पैनल द्वारा क्या जाता है जिसमें उद्धियों के नेता, शुक्षावीद और निशलेशक शामिर होते हैं हुरेल के डॉप्टर रुपीश कुमार सिर्म ने कहा कि हम अपनी विधरन रनीती के लिए ये सम्मान पाकर रोमान शुट हैं और हमने ग्रहकों की इसरुतों के प्रति उत्तर दाई ली हैं उन्होंने का कि ये उपरसकार हमारी टीम की कडिम हैद और समर्पन का प्रमान है मोगा की गाउं दोसांश के किसान जस्पीत सिंग पिछले 4 से 5 साल में डियर एकर जमीर पर स्टॉपरी की खीति कर रहे हैं और धान गेहूं की फसल से हट कर नई फसल को पंजाब मिलाकर लाखों रुपे कमा रहे हैं को पता दें कि जस्पीर सिंग से मिलें जेटी स्पीकर कुलतार सिंग संध्वा गाउं पहुंचें इस तोरान स्पीकर संध्वा ने कहा कि आप पंजाब के नौजवान खेति के तरफ धान दे रहे हैं यह पंजाब के लिए बहुत बड़ी बात है पंजाब को रंगला पंज़ा बनाने के लिए जस्पीर सींग जैसे नौजवान किसां का योगदान बहुत जरूरी है आज के इस आधुनिक यूग में जिस तरह से अन्यवपादों के बाज़ा में सामान आ रहे हैं ठीक उसी तरह से मार्केट में कई खास तरे का आटा भी आ गया है जिससे खाकर लोग अपने आपको नुकसान पहुचा रहे हैं क्या आप ऐसा आटा तो नहीं खा रहे हैं जिससे पूशक तत्वों और प्राकते विटामीन के नाव पर कुछ भी नहीं है ऐसा आटा आप कीम्यूटी को तो बढ़ाता नहीं है बलकि आपको बिमारी की तरफ लिजाता है इसे बचनी और अपने आपको लंबे समय तक स्वस्त बनाया रखने के लिए आपको हाथ वाली चक्की से त्यार किये गए आटी का सिवन करना चाहिए हाथ से चलने वाली वैदिक चक्की सिर्फ आटा ही नहीं बलकि कई तरह की मसालों की भी पिसाई करती है त्रिसल वैदिक चक्की दिली अंसियार की पहली हाथ वाली आटा अप सकती है जो गाजियवाद के चंदर नागर में मौचुद है जानकारू का कहना है कि वैदिक चक्की स्वस्त भारत की पहचान है अगर आपका आटा बिमार है तो आज ही वेदिक 24 से त्यार किया हुआ आटा अपने घर ले आए फ्लिपकार्ट जो आपके समिछ सबसे अधिक आधिक ऑनलाइन खरीदारी का प्लैटपॉर्म बन चुका है और इसका मुख्यों देशे एक रोशक समिडाओं और किसार उत्वादल सबस्टनों को राष्टी बाज़ार तक पहुंचाना और साथ ही कई में फ़कूल मुद्व पर बाचित करना है यह भी बता जा रहा है कि इस टार्करम के मुद्द से देश की किसार सशक्त होंगे और साथ ही क्रिशे छीत में भी काफी बड़ोतरी होगी तो वहीं देश के रास्टी राज़ाने दिल्ली एंसियार समेत उतर भारत के राप्चर का मौसम सुहावना है पंजाब, यूपी, हर्याना, उत्राखन, हिमाचल परदीश में फिलहार बारिश होने की संभावना जुताई जा रहे है बारिश ना होने के वज़ा से इस महीने तापमा में बड़ोतरी दर्ज के जा रहे है दिल्ली में अधिक्तम तापमान 31 डिग्री और निम्तम तापमान 15 डिग्री से अधिक बना हुआ है वही अगले सप्ता याने की 9 मार्श तर अधिक्तम तापमान 32 से 33 डिग्री सेल्सेस तक रहने की उमीद है जबकि 19 दापमान 15-16 डिगरी के आसपास बना रहे है। जहानकारी की मुताबिक 6 मार्श को ौचल्य के दापमान में मामूली कमी आएगी। साथे इस दरौान अधिक तापमान 30 डिगरी और 10 डिगरी और 15 तापमान 16 डिगरी के आसपास रह सकता है। इसे तरह कि आने खबरों के लिए जुड़े रही करशिय जागर के साथ धन्यवाद